नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं GoodMorningIndia. आज से नवरात्र शुरू हो रहे हैं, लेकिन इस navratri में भी कोरोना वैश्विक महामारी का खतरा बना हुआ है। navratri में मां दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा अर्चना की जाती है। navratri शब्द दो शब्दों को जोड़कर बना है, जिसमें पहला शब्द नव और दूसरा शब्द रात्रि है, जिसका अर्थ होता है नौ रातें। navratri पर्व भारत के कई राज्यों में मनाया जाता है। इस अवसर पर कई लोग पूरे नौ दिनों तक उपवास रख मां की आराधना करते हैं। navratri व्रत का पारण कन्याओं को भोजन करा के किया जाता है। कई लोग navratri के आठवें दिन कन्याओं का पूजन कर अपना व्रत खोल लेते हैं, जिसे अष्टमी कहा जाता है। तो कई लोग आठ दिन व्रत रखकर नौवें दिन पूजन कर व्रत खोलते हैं, इसे नौवीं के नाम से जाना जाता है। वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो navratri के नौ दिन उपवास रख दसवें दिन व्रत का पारण करते हैं। navratri के दसवें दिन को विजयदशमी के नाम से जाना जाता है। कहते हैं इसी दिन भगवान श्री राम ने रावण का वध किया था। navratri के नौ दिन माता के अलग-अलग स्वरूपों की पूजा होती है। भक्त पहले दिन कलश स्थापना करते हैं। कलश स्थापना के लिए शुभ मुहूर्त देखना बेहद ही जरूरी माना गया है। कई घरों में पूरे नौ दिन तक अखंड ज्योत भी जलाई जाती है। इन दिनों जौ उगाने की भी परंपरा है। मां को प्रसन्न करने के लिए भक्त नौ दिन माता की विधि विधान पूजा करके भजन कीर्तन करते हैं। चलिए GoodMorningIndia में दूसरी खबर का रुख करेंगे देश में बढ़ते कोरोना को लेकर। देश में कोरोना का संकट अपना विकराल रूप दिखा रहा है। हर दिन बड़ी संख्या में नए मामले सामने आ रहे हैं। देश के अलग-अलग हिस्सों से अस्पतालों में बेड्स की कमी की तस्वीरें सामने आ रही हैं, जो साल 2020 में भी से भी बुरा मंजर दिखा रही हैं। इस सब के बीच बीते 24 घंटे में अगर कोरोना के नए मामलों की बात की जाए तो एक बार फिर एक लाख साठ हजार कोरोना के केस दर्ज किए गए हैं, जबकि 880 लोगों की जान चली गई। बीते कुछ दिनों से हर रोज एक लाख पचास हजार से ज्यादा केस दर्ज किए जा रहे हैं। देश में कई ऐसे राज्य हैं जहां पर कोरोना का संकट बेकाबू हो चला है। महाराष्ट्र इनमें सबसे पहले आता है। यहां पर बीते दिन भी इक्यावन हजार से ज्यादा केस दर्ज किए गए थे। हालांकि बीते कुछ दिनों से के मुकाबले यह आंकड़ा कम है, लेकिन रविवार को क्योंकि टेस्टिंग की संख्या कम थी, इसीलिए ऐसे में ये अंतर इतना झलक रहा है। महाराष्ट्र के अलावा दिल्ली, यूपी, कर्नाटक, गुजरात ऐसे कई राज्य हैं जहां पर रिकॉर्ड तोड़ मामले सामने आ रहे हैं। वहीं कोरोना की बढ़ती रफ्तार के बीच देश के कई हिस्सों में पाबंदियां भी लौट आई हैं। महाराष्ट्र में लॉकडाउन पर विचार चल रहा है और लॉकडाउन लगाना संभव ही माना जा रहा है, जिस पर एक दो दिन में फैसला हो सकता है। वहीं मध्य प्रदेश में पहले ही नाइट कर्फ्यू, वीकेंड लॉकडाउन लगाया गया था और अब भोपाल में संपूर्ण लॉकडाउन लग गया है। भोपाल में उन्नीस अप्रैल तक लॉकडाउन जारी रहेगा। गुजरात में के भी कई शहरों में को, कोरोना को लेकर कर्फ्यू लगा दिया गया है।
चलिए GoodMorningIndia में तीसरी खबर का रुख करेंगे। चीन ने तिब्बत सीमा के पास विश्व के सबसे ऊंचे रडार स्थल पर 5G सिग्नल बेस खोला है। गनबाला रडार स्टेशन पर चीन ने इंटरनेट सर्विस शुरू की है। भारत के लिए ये खबर इसलिए अहम है क्योंकि गनबाला रडार स्टेशन भारत और भूटान की सीमा से सटा हुआ है। चीन की सेना के आधिकारिक Website के मुताबिक इस टावर की समुद्र ऊंचाई पाँच मीटर है और दुनिया का सबसे ज्यादा ऊंचाई पर बना मैनुअली काम करने वाला रडार स्टेशन है। ये रडार भारत भूटान सीमा पर तिब्बत के नागेजे काउंटी इलाके में स्थित है। चीनी सेना की Website के मुताबिक अपने सैनिकों को 5G सेवा देने के लिए चीन ने पिछले साल गनबाला में प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलकर इस स्टेशन का काम शुरू किया था। Website में बताया गया है कि इस सेवा में शुरू होने के बाद सैनिकों को पहाड़ों पर बेरिंग लाइफ के बीच समाज से जुड़े रह सकेंगे। चीन ने इस सेवा को बॉर्डर एरिया में तैनात जवानों की ट्रेनिंग को और बेहतर मकसद से लॉन्च किया है। GoodMorningIndia में फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.